लगता है शिबा टीम ने ठान लिया है कि Shiba Inu को एक के बाद एक नए अपडेट देकर नंबर वन की मीम टोकन और नंबर वन की क्रिप्टो करेंसी जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट दे भविष्य में ऐसी बनाना है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आए दिन नए अपडेट्स कब क्या आ जाते हैं किसी को मालूम नहीं पड़ता है। जब कोई से भी मीम टोकन में इस टाइप के अपडेट कोसों दूर रहते हैं, अल्ट कॉइन में कभी अपडेट आता नहीं है, लेकिन Shiba Inu में पता नहीं है क्या कुछ हो जाता है कि एक के बाद एक हर अपडेट्स यहाँ पर कुसामा टीम और कुसामा दे रहे हैं। तो एक बड़ा अपडेट्स यहाँ पर शिबेरियम पर नए युग की शुरुआत के साथ आया है, जिसमें शिबा का एक नया युग यहाँ से शुरू हो सकता है। और जिस टाइप की चीज़ें यहाँ पर जो नया फिर नया अपडेट आया है ये अपने आप में अप्रत्याशित है। जिसमें आपको मैं बता दूं कि नवीनतम मैगजीन जो इनका संस्करण है उसमें इसको प्रकाशित किया गया है और लोगों को बताया है कि किस टाइप से ये मैगजीन की मदद से, मतलब इस नए युग की शुरुआत की मदद से हम कैसे शिबा को एक तरीके से गोइंग टू the moon पर ले जा सकते हैं। और इसीलिए मैं देखता हूं कि अभी सुबह के वीडियो में लूसी कहती है ट्विटर पर कि यार हम एक सेंट के टारगेट को अचीव करेंगे, उधर कुसामा कहते हैं going to the moon Shiba. तो ये हवा हवाई बातें तो है नहीं, इसके पीछे ठोस रणनीति और ठोस आधार रहता है जिसके बेसिस पर टीम इतने कॉन्फिडेंस से कह सकती है कि हम इस लेवल को पहुंच सकते हैं। और यहाँ पर वही चीज़ होती हुई दिख रही है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो Shiba Inu team teaser new era is drawing on Shibarium here why. तो यहाँ पर अगर आप देखें तो नए युग की शुरुआत का संकेत यहाँ पर दिया गया है। और क्या कुछ है ये नया अपडेट, इसको अगर हम समझें तो शिब मैगजीन के नवीनतम संस्करण में Shiba Inu टीम ने आगामी देव पोर्टर के बारे में, इस पोर्टर का क्या नाम है, देव पोर्टर, तो देव पोर्टर के बारे में नए विवरणों का यहाँ पर खुलासा किया है, जो शिबेरियम लेयर टू ब्लॉकचेन परिदृश्य को एक नया रूप देने वाला है। अभी तक जो लेयर टू ब्लॉकचेन चल रहा है उनको एक नया रूप यहाँ पर रीशेप करने की तैयारी यहाँ पर चल रही है, क्योंकि आपने काफ़ी दिनों से शिबेरियम के बारे में सुना होगा कि शिबेरियम एल थ्री ब्लॉकचेन लेकर आ रहा है, एल थ्री अपग्रेशन करने जा रहा है, तो ये उसी का एक पार्ट हो सकता है शायद। और कहीं ना कहीं शिबेरियम को एक उन्नत ब्लॉकचेन और, और ज़्यादा उसको एडवांस लेवल पर ले जाने के लिए कुछ चीज़ें यहाँ पर जो शायद होना तैयारी चल रही हो और उसी दिशा में ये जो नया अपडेट आया है ये हो सकता है, जहां पर शिबेरियम एल टू ब्लॉकचेन को नया रूप दिया जाएगा और Shiba Inu इकोसिस्टम में डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन यानी कि डीएपी डेवलपमेंट प्रक्रिया को एक तरीके से इम्पोर्टेंट रूप से कारगर बनाने के लिए एक नया प्लेटफॉर्म यहाँ पर बनाया गया है।
तो बेसिकली अभी जो decentralise application D apps development process है उसको यहाँ पर जो है खास और नए सिरे से बनाने की तैयारी यहाँ पर चल रही है। और कहा गया है कि इस नए अपडेट्स के बाद कोई नौसिखिया भी, यानी कि जिसको कोई नॉलेज नहीं है, वो भी डेव पोर्टल पर आसानी से डिज़ाइनिंग कर सकता है। ठीक है, यानी कि dev portal is the designing accommodated both novice and experience developers. तो दोनों ही टाइप के डेवलपर्स देव पोर्टल पर वर्क कर सकते हैं और डी एप्स के डेवलपमेंट प्रोसेस में भाग ले सकते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है यहाँ पर। और ये सब इन शिबेरियम के अंडर में होगा और जो शिबा हब है इसका, उसके अंडर में ये चीज़ें होगी। तो अब आप समझ सकते हैं कि shiba inu के कितना बड़ा डेवलपमेंट है ये, यानी कि shiba inu एक एक करके बड़े-बड़े काम कर रहा है जिनका असर भविष्य में आपको देखने को मिलेगा। और shiba inu के साथ जो रहने वाला है वो तो करोड़पति बनना ही बनना है भाई, क्योंकि ये जिस दिशा में जा रहे हैं ना, ये भविष्य की टेक्नोलॉजी वाली दिशा है। रियलिटी आप समझना, भविष्य की टेक्नोलॉजी है और फ्यूचर इसी का है। फ्यूचर ब्लॉकचेन का है, फ्यूचर क्रिप्टो का है, फ्यूचर डी एप्स का है, क्योंकि दूसरे टाइप के ऐप्स का समय चले जाएगा, डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन ही चलेंगे, उन्नत टेक्नोलॉजी, एडवांस टेक्नोलॉजी आएगी जहां पर मैनुअली कुछ नहीं होगा, ऑटोमेटेड मोड पर सब चीज़ें जाएगी। और डी एप्स उसका जीता जागता उदाहरण है भाई। और शिबा टीम उसी दिशा में जा रही है और स्पष्ट तौर पर उनका यहाँ पर कहना है कि देखिए shiba inu का जो मीम टोकन का दर्जा है वो एक प्रकार से अब एक हास्यप्रद वाली बात हो गई है और अब, अब हम उससे ऊपर उठने वाले हैं, जहाँ पर ये एक जोक की तरह लगेगा। कितनी बड़ी बात कह देना उनका एक छोटी सी लाइन में। यहाँ पर अगर और हम समझे <clears throat> तो बताया गया है कि शिबेरियम पर डेवलपमेंट का एक नया युग शुरू होगा और मीम संस्कृति से पैदा हुआ shiba inu इकोसिस्टम उसको त्याग देगा। ठीक है, बहुत बड़ी बात है, उसको त्याग देगा और एक नए आंदोलन नेतृत्व के माध्यम से shiba inu डेव पोर्टल पर एक नई डिसेंट्रलाइज फ्यूचर के लिए एक प्रभावशाली प्रवेश द्वार बनेगा और shiba inu पर एक तरीके से सब लोग निर्भर हो जाएंगे। और shiba inu ने यहाँ पर टीज़र, अ, मतलब लोगों को चढ़ा चिढ़ाने के लिए कहा है। ठीक है, और साथ ही इन्होंने कहा है कि हमारे जो इंजीनियर है जॉन डॉय, उनका यहाँ पर विस्तृत साक्षात्कार में डेव पोर्टल की क्षमताओं और रीज़न के बारे में विस्तार से बताया है। और डो ने बताया है कि डैशबोर्ड, एपीआई कुंजिया, not access, on chain data और बहुत ऐसे उपकरणों का एक व्यापक सूट प्रदान करके हम प्रवेश की बाधाओं को कम कर रहे हैं और डेवलपर्स को अपने डी एप्स को अधिक आसानी से बनाने, परीक्षण करने और तैनात करने में हम सक्षम कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो इनके इंजीनियर है उनका इंटरव्यू था डीओ का।
उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि डी एप्स देव पोर्टल क्या है और किस टाइप से वर्क यहाँ पर करने जा रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है यार दोस्तों Shiba Inu की सफलता में भी, क्योंकि Shiba Inu को हम एक सेंट का टारगेट अभी देख रहे हैं कि Shiba Inu एक सेंट के टारगेट को अचीव करेगा। ऑब्वियसली यार इन सब बातों की बदौलत यार Shiba Inu एक सेंट के टारगेट को अचीव कर सकता है। और देखिए आगे बढ़ने से पहले बताना चाहता हूँ, ऐसी ही अपडेट अगर आपको हमेशा पाना है ना तो चैनल को अभी जाकर रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लो भाई, नहीं तो Shiba Inu के बारे में जानकारी नहीं लगेगी। आप सोचोगे Shiba Inu का कुछ नहीं होगा और आप बेच दोगे और भविष्य में आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। करोड़पति बनने से आप वंचित रह सकते हैं। अगर इस चैनल की सदस्यता है तो शायद आपको अपडेट मिलती रहेगी जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि जो हम देखेंगे वही तो आ, काम करेंगे आगे जाके। तो ये एक चीज़ है यार यहाँ पर, बाकी आपकी मर्जी, सब्सक्राइब करो मत करो। यहाँ पर आगे अगर और चीज़ें देखें तो यहाँ पर बताया गया है कि how does Shiba develop dev portal enable a new era, <clears throat> कैसे नए युग को सक्षम बनाता है। तो कोई भी डेव पोर्टल पर डिज़ाइनिंग कर सकता है, नौसिखिया भी। साथ ही सुसज्जित ऑनबोर्डिंग प्रक्रिया और विस्तृत दस्तावेजीकरण के साथ नए लोगों के लिए एक सहज प्रवेश द्वार यहाँ पर बन रहा है। इसके अलावा बताया गया है कि उपकरण डेवलपर्स शिबेरियम अपनी कुशलताओं के प्रबंधन करने की यहाँ पर आवश्यकता बोल रहा है। डेव पोर्टल व्यापक दस्तावेजीकरण उपयोग में आसान टूल के साथ ऑनबोर्डिंग को सुव्यवस्थित करने के लिए डिज़ाइन कर रहे हैं और नए और अनुभवी डेवलपर दोनों यहाँ पर सुलभ तौर पर काम कर सके, ये यहाँ पर जोर देकर कहा गया है। तो कई विशेषताएं हैं इसकी। तो यूज़र अनुकूल इंटरफेस यहाँ पर सबसे मेन विशेषता हो जाती है। अगर कुछ विशेषताओं की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है की फीचर ऑफ देव पोर्टल, तो जो जटिल ब्लॉकचेन डेवलपमेंट चुनौतियों को सरल बनाना, डैशबोर्ड परियोजना, एपीआई उपयोग, नोट स्थिति, on chain data, decentralise command centre प्रदान करना, डी केंद्रीकरण उन डेवलपर्स के लिए इम्पोर्टेंट है जिन्हें वास्तविक समय में अपनी परियोजनाओं की निगरानी समायोजन करने में आसानी रहे। तो ऐसी कई चीज़ें यहाँ पर जो है इसके अंडर में की गई हो और एक तरीके से बड़ा यहाँ पर जो है बूस्ट करने की तैयारी चल रही है। और जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ कि Shiba Inu ने देखिए शिबेरियम लॉन्च किया, उसके बाद Shiba Inu ने अपने लीश टोकन, बोन टोकन के बाद शी ट्रेड टोकन लॉन्च कर दिए, उसके बाद शिबा स्वेप आया, शिबोसी आया, इसके अलावा इंटरनेट गेम शिबा है ना, शिबे, उसके अलावा इंटरनेट गेम के अलावा magazine, web three, A I technology, D A O launch करना, ऐसे बहुत सारे अपडेट। और आप देखो तो देव पोर्टल लॉन्च कर देना अपने आप में यार बहुत बड़ी चीज़ है। और शिबा हब और शिबा टॉर्च तो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें करने वाले दो अपडेट हैं, जिसमें शिबा टॉर्च शिबा की बर्निंग ख़त्म कर देगा और शिबा हब शिबा को एक जितने भी इसके अपडेट है, जितने भी प्रोजेक्ट है, एक प्लेटफॉर्म पर ला देगा शिबा हब में। तो सोचिए कि यार इसका असर मार्केट के ऊपर कितना खतरनाक पड़ना है। मतलब मैं भविष्य देख रहा हूँ Shiba Inu का कि ये जो मीम टोकन है ना, ये कहीं नहीं रहेंगे, दूर दूर तक भी इनका वजूद नहीं दिखने वाला है। Shiba Inu के ऊपर इन्वेस्टरों का जिस टाइप से भरोसा बढ़ा है ना कुछ दिनों में, ये उदाहरण इनके डेटे से मालूम पड़ रहा है कि Shiba Inu का कितना कम डाउनफॉल आ रहा है 30 दिन 7 दिन में, और बाकी का देखो कितना तेज़ी से डाउनफॉल की तरफ जा रहा है। ये ये डेटा बताता है कि Shiba Inu में किस टाइप से क्रेज बढ़ रहा है। तो विश्वास करने की ज़रूरत है। विश्वास अगर आप Shiba Inu पे करोगे, देखिए मेरा कुछ नहीं जा रहा है, मैं तो एक सूचनात्मक सलाह दे रहा हूँ, कोई इन्वेस्टमेंट सलाह नहीं है, पर विश्वास करोगे तो शायद पैसा बन जाएगा Shiba Inu से। बाकी आपकी मर्जी यार, चैनल सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं नए वीडियो में, नमस्कार।